नागपुर के एक ट्रांसपोर्टर के बंगले में सेंध लगाकर 16 लाख रुपए के गहने तथा नकदी 8 लाख रुपए चुराए जाने की वारदात को लेकर सघन जांच के बाद क्राइम ब्रांच ने खुलासा कर अमरावती के कुख्यात सेंधमार को उसके साथी के साथ पकड़ा है। दोनों ने नकदी गहने तथा वाहन सहित 18 लाख रुपए का माल बरामद किया गया है। आरोपी हरीश अरुण चरडे नांदगांव पेठ कटोरा अमरावती तथा रवि जुगेश्वर शर्मा नंदनवन झोपड़पट्टी निवासी है।
मिली जानकारी के मुताबिक हरीश अमरावती का कुख्यात अपराधी है। उसकी बहन नंदनवन झोपड़पट्टी में रहती है। वह बहन के यहाँ आकर रहता है। उसकी बस्ती के रवि शर्मा से पहचान हुई। रवि पेंटिंग तथा मजदूरी करता है। हरीश ने उसे चोरी की टिप देने को कहा था। कुछ दिनों से रवि हिवरी नगर निवासी ट्रांसपोर्ट सत्यनारायण दरक के घर के सामने एक मकान में काम कर रहा था। दरक परिवार से 11 दिसंबर को बाहर गांव गए थे। रवि ने इसकी हरीश को जानकारी दी। तेरह दिसंबर की रात डेढ़ बजे दोनों दोपहिया पर सवार होकर दरक के मकान में पहुंचे। बल्ली की मदद से बालकनी में आए। वहां से घर में प्रवेश करके नकदी तथा गहने उड़ा ले गए। जब दरक घर पहुंचे तो चोरी का पता चला, जिसके बाद क्राइम ब्रांच हरकत में आई। सीसीटीवी कैमरों ने खोले चोरों के राज। क्राइम ब्रांच को परिसर के सीसीटीवी फुटेज से आरोपियों के लिप्त होने का पता चला। उसे रवि जुगेश्वर शर्मा घर में ही मिल गया। हरीश को अमरावती में पकड़ा गया। चोरी के बाद दोनों ने नकदी तथा पैसों का बंटवारा कर लिया था। पैसों से हरीश ने मोबाइल, कपड़े तथा दूसरी महंगी वस्तु खरीदी। इसके बाद वह पत्नी के पास अमरावती चला गया। दोनों को उनकी करतूत पुलिस को पता नहीं चल सकने का भरोसा था। आरोपियों से नंदनवन सहित चार स्थानों पर हुई चोरी का पता चला है। उनसे पूछताछ में अन्य वारदातों का भी पता चल सकता है।